जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Excellence by APS पर। मैं एपीएस आपका स्वागत करता हूं। आज मैं डिस्कस करने वाला हूं 2014 का Solved Paper. इससे पहले मैं 2014 के Solved Paper के और भी सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुका हूं। यहां पे मैं मैथ के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूं। इससे पहले हिंदी, इंग्लिश, Environment, जीके और साइंस के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं और उससे पहले 2013 का Solved Paper भी डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे रखी है, वहाँ से जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और सारे क्वेश्चंस को सॉल्व जरूर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 यहाँ पे दे रखा है और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे मैं बताता जाऊँगा आपको। वृत्त की परिधि का सूत्र क्या होता है? काफ़ी ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये कि वृत्त की परिधि का सूत्र क्या होता है। तो वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर. क्या होता है? Two pi R. Question number 82, किसी घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा यदि इसकी भुजा 7 सेंटीमीटर है तो? तो इसका होगा 294 वर्ग सेंटीमीटर। कैसे? ए की वैल्यू यहाँ पर 7 दे रखी है ना, ये वैल्यू 7 दे रखी है तो सूत्र घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल लगाते हैं सिक्स ए स्क्वायर, तो सिक्स ए की वैल्यू सेवन स्क्वायर, तो इसका सेवन स्क्वायर को खोलते हैं तो यहाँ पे 49 आ जाता है। 49 का इंटू इससे करते हैं तो हमारा 294 वर्ग सेंटीमीटर आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 83 में पूछा गया है 9801 का वर्गमूल क्या होगा। तो सामान्य सा क्वेश्चन है कि इसका वर्गमूल या तो आप एलसीएम पैटर्न से भी निकाल सकते हो या फिर इसका और भी होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, गुणनखंड निकाल लो, यहाँ पे ये पेयर बना लो और ये एक बन गया, ये एक रह गया, इसको हटा दो, थ्री थ्री या नाइन और नाइन इलेवन या नाइन्टी नाइन, यानी कि ये कितने का है, 99 का वर्ग है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84, यदि एक घन का आयतन three three thousand three hundred seventy five घन सेंटीमीटर है तो इसकी भुजा की लंबाई होगी, तो इसकी जो लंबाई होगी 15 सेंटीमीटर होगी। कैसे? दिया गया आयतन ए क्यू बराबर ऐसे वैल्यू आ जाएगी। फिर हमें ए फाइंड करना है, तो आइए फाइंड कर लेते हैं ए को। फाइंड करने से पहले आपको है ना इसका एलसीएम फाइंड करना होगा, तो इस तरह से इसके पेयर बन जाएंगे। ठीक है, तो जैसे ही ये पेयर बने तो आपको इस तरह से एक कॉमन यहाँ से 3 आ जाएगा, यहाँ से 5 आ जाएगा, तो ये लिख लिया हमने, और 3 5 जा कितना हो जाएगा 15। ठीक है, और ये यहाँ पर रूट लगा, ये लगा है तो यहाँ पे क्यू ले लिया, दोनों साइड क्यू लेने के बाद क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, ए is equal value आ जाएगी 15 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 85, यदि three x plus two is equal eleven हो तो एक्स का मान क्या होगा। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू 3 होने वाली है। Three x plus two is equal, इधर हम प्लस का है तो इधर जाएगा माइनस का हो गया, अब 11 में से 2 जाएगा तो 9 बचा हुआ, थ्री एक्स बराबर नाइन, तो एक्स बराबर नाइन अपॉन थ्री करते हैं तो थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई 3। ठीक है ना।
नोट करते जाइए साथ ही साथ। क्वेश्चन नंबर इलेवन, रुपीज़ एट थाउजेंड का पाँच की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? तो इसका जो है ना फॉर्मूला लगा दीजिए साधारण ब्याज का, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले प्रिंसिपल फाइंड कर लो, फिर रेट और समय कितना दे रखा है, फिर आपका साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगा दो, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने सी आई कर दिया, सी आई नहीं होगा, ऐसा ही होगा, ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं, सिंपल इंटरेस्ट। तो ये जैसे ही रखेंगे तो दो जीरो से दो जीरो चले जाएंगे, फाइव टू जा टेन हो जाएगा। यहाँ पे टेन का इंटू एट्टी से करेंगे तो आपका एट हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। एस आई की वैल्यू क्या आ गई, एट हंड्रेड। सिंपल क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ऐसा आता है आपके एग्जाम्स में। क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन, अर्धवृत्त का कोण कितना होता है? अर्धवृत्त का कोण हमेशा आपका नाइन्टी डिग्री का होता है, ये होता है आपका अर्धवृत्त का कोण, ठीक है, ये ठीक है। अर्धवृत्त का कोण हमेशा नाइन्टी डिग्री का होगा और पूरा ये वन एट्टी होता है टोटल, इधर भी नाइन्टी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्टी एट, तीन दर्जन संतरों का मूल्य सत्ताईस है और पाँच दर्जन संतरों का मूल्य कितना होगा? अब जब तीन का एक दर्जन का मूल्य निकाल लो पहले, तो एक दर्जन का मूल्य निकालेंगे तो नौ रुपये निकल के आएगा। नौ का इंटू जब फाइव से करोगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, इस तरह से यहाँ देखो निकाल के बताया गया है, तीन दर्जनों का मूल्य सत्ताईस रुपीज़ है, एक दर्जन संतरों का मूल्य, तो इसके अपॉन में इसका डिवाइड दे दो, जैसे ही डिवाइड दोगे नाइन आ जाएगा। फिर पाँच दर्जनों का संतरों का मूल्य निकालना है, फाइव इंटू नाइन कर देंगे तो फोर्टी फाइव आपका आ जाएगा। Next question number eighty nine, x square minus का सिक्सटी फोर के गुणनखंड क्या है? तो यहाँ पे इसके गुणनखंड होंगे एक्स माइनस एट और एक्स माइनस एट ही इसके गुणनखंड होंगे। ये फॉर्मूला लग जाएगा ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, इसके इक्वल होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या आपको फाइंड करनी है। अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं? प्राइमरी नंबर बोलते हैं जिन्हें हम, दो अंकों की, ठीक है, जो एक से जाएं और खुद से जाएं, तो ऐसा सबसे छोटा प्राइम नंबर है इलेवन यहाँ पे। अब संपूरक कौन कौन से होते हैं? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, यानी कि इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल आपको फाइंड करना है। तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कौन सा होगा यहाँ पे? तो इसका जो एंगल होगा वो होगा आपका यहाँ पे बी ऑप्शन, ठीक है। संपूरक कोणों जो योग होता है वन एट्टी होता है, तो वन हंड्रेड टेन दे रखा है, वन एट्टी में से वन हंड्रेड टेन माइनस कर दो, सेवेंटी आ जाएगा, तो यही आपका आंसर होगा।
Next question number ninety two, zero point zero three का क्यूब करना है आपको। तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री को जैसे ही आप क्यूब करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी zero point zero two seven. ये आपका सी ऑप्शन जो है ना राइट आंसर होगा। ऐसे ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम्स में। अगर आपको इससे संबंधित कोई समस्या आती है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकती हैं। और व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए आप मैसेज कर सकते हैं, तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा, जिससे आपको समय समय पर इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो जाएंगी। एक समकोण त्रिभुज की दो भुजाएं छः सेंटीमीटर तथा आठ सेंटीमीटर हैं, तो इसका कर्ण का मान होगा, तो कर्ण का मान होगा इसका टेन सेंटीमीटर। तो समकोण त्रिभुज में कर्ण स्क्वायर बराबर होता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो यहाँ पे वैल्यू रख दी सिक्स और आठ की, तो इनको जोड़ा तो हंड्रेड आ गया, कर्ण की वैल्यू टेन आ गई यहाँ से, ठीक है। वर्ग रूट, रूट से स्क्वायर को कर दे। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर, दिए गए चित्र में त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है, वृत्त का केंद्र ओ है और ट्रायंगल बी ए सी साठ डिग्री है। तो इसको बताना, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू बतानी है, साठ डिग्री यहाँ पे दे रखा है, बी ओ सी आपको बताना है, बी ओ सी ये कितना होगा, ये, ये हमेशा इसका दोगुना होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे होगा इसका वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है ना। इस तरह से इन्होंने निकाला है, नोट कर सकते हैं आप। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव आता है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। त्रिभुज ये रहा आपका, इनके तीनों कोणों का योग होता है वन एट्टी डिग्री, ठीक है, ध्यान रखना हमेशा, तो कई बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भी है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पूर्ण घन नहीं है। तो इसमें जो डी ऑप्शन है ये पूर्ण घन नहीं है, बाकी ये सिक्सटी फोर, फोर का पूर्ण घन है, और जो nine, two one seven hundred twenty nine ये नाइन का है, और इलेवन का three thirteen thirty one eleven का घन है, यानी कि क्यूब है। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका नाइन्टी सेवन आ जाता है, अगर किसी वृत्त की त्रिज्या को दोगुना कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा। तो इसका उपयुक्त में से कोई नहीं, उसका जो उपयुक्त, जो क्षेत्रफल होगा वो चार गुना हो जाएगा। कितना गुना? चार गुना यहाँ पे बताया गया है, नया क्षेत्रफल जो होगा चार गुना होगा, ठीक है। Next question number ninety eight, sixteen point eighty one का वर्गमूल क्या होगा। तो इसका जो वर्गमूल होगा वो फोर पॉइंट वन होगा। कितना होगा? Four point one. Question number ninety nine, x की पावर जीरो का वैल्यू क्या होगा। किसी भी नंबर की पावर जब जीरो होती है तो उसकी वैल्यू हमेशा वन होती है। ये ऑप्शन इसका सही आंसर है। कई बार मैं ये क्वेश्चन आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, थ्री की थ्री अपॉन फाइव में से एट अपॉन फाइव घटाइए तो क्या आएगा। जब हम इसको इसमें से घटाते हैं, इसका एलसीएम लेते हैं फाइव आएगा, फिर इसका इससे डिवाइड देते हैं तो वन बार जा रहा है तो वही नंबर रहेंगे, थ्री माइनस एट करते हैं तो फाइव माइनस का फाइव माइनस का अपन में फाइव, तो इसको काटते हैं तो माइनस का वन आ जाता है आपका आंसर। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें। बेल आइकन को दबाएं, इससे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके और दोस्तों भी ज़्यादा ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अभी के लिए जय हिंद फ्रेंड्स, जय Hind students, thank you for watching.